How to fix
OnePlus 9 Pro.
home button not showing problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में होम बटन प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके मोबाइल पे होम बटन शो नहीं कर रहे तो आपको क्या करना होगा, क्या सॉल्यूशन करना है, कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, ये सारे चीज़ मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अगर होम बटन शो नहीं करे तो मोबाइल को रिस्टार्ट करके देखें। रिस्टार्ट करने के बाद अगर प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो ठीक है, अगर नहीं होता है तो आपको क्या करना होगा दोस्तों, आप यहाँ पे अपने मोबाइल पे स्टोरेज का कैश वगैरह को क्लीन करके देखिए, ठीक है। आप यहाँ पे जाइए सेटिंग पर, स्टोरेज पर जाइए और थोड़ा सा स्पेस को फ्री अप करके देखिए। और उसके बाद दोस्तों अगर कुछ भी यहाँ पे, अ, प्रॉब्लम रहेगा आपके स्टोरेज में तो वो खुद ब खुद फिक्स हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों एक और सेटिंग है जो कि आपको चेक करना होगा। वो सेटिंग आपको सेटिंग, अ, यहाँ पे मिल जाएगा डिस्प्ले के अंदर पे। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके, तो ये सेटिंग दोस्तों यहाँ पे नहीं है, ये सेटिंग आपको मिलेगा बटन एंड जेस्टर पे, ठीक है। तो उसमें जाने के बाद आपको नेविगेशन बार एंड जेस्टर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा नेविगेशन जेस्टर, जिससे कि आप देख सकते हैं। तो आपको क्या करना है, ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है, बैक होम रिसेंट। अगर सेलेक्ट किया हुआ है तो आपको नेविगेशन जेस्टर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ऊपर वाला सेटिंग को दोबारा से सेलेक्ट करना है, पहले नीचे को सेलेक्ट कर लीजिए, उसके बाद ऊपर को, ठीक है। अगर पहले से ही नीचे वाला सेलेक्ट है तो डायरेक्टली ऊपर में सेलेक्ट कीजिए तो आपका होम बटन शो हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे सेटिंग आप फॉलो कीजिए। नेविगेशन बार कस्टमाइजेशन पे जाइए, कुछ होम बटन के रिलेटेड सेटिंग आपको मिल जाएगा। तो ये करने के बाद अगर प्रॉब्लम सॉल्व होता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है प्रॉब्लम सॉल्व तो मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करें। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है, ठीक है। सेफ मोड पे अपने मोबाइल को रिबूट करने के लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। पावर ऑफ के स्विच को दोबारा से प्रेस करके रखना है दो सेकेंड, उसके बाद ओके कर देना है। एंड then आपका मोबाइल सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते हैं तो जाइए सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करें, अबाउट फ़ोन, ओके, सिस्टम पर जाइए, सिस्टम अपडेट पर जाके सिस्टम को अपडेट कीजिए। जैसे ही दोस्तों सिस्टम अपडेट हो जाएगा आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने home button not showing problem fix कर सकते हैं। इसके रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आते हैं तो comment कर सकते हैं या फिर Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.